नमस्कार दोस्तों, ocn network में आपका स्वागत है। सवाल पूछा जा रहा है अब कि क्या ये लोग दिल्ली तक पहुंच पाएंगे? ये सवाल क्यों पूछा जा रहा है? अभी तक तो ये दावा किया जा रहा था कि हम 13 फरवरी को दिल्ली पहुंच जाएंगे और वहां पर जो है दिल्ली को घेर करके प्रदर्शन शुरू कर देंगे। आज तो 14 फरवरी हो गई है, यानी करीब करीब 24 घंटे बाद भी अगर ये लोग दिल्ली नहीं पहुंच पाए हैं और ये सवाल पूछा जाने लगा है मीडिया के द्वारा कि क्या ये दिल्ली तक पहुंच जाएंगे, तो इसका जवाब मैं ही दे देता हूं। सरकार को देने की जरूरत भी नहीं है। और सरकार ने जो कुछ किया है पिछले 24 घंटे में नहीं, पिछले करीब करीब एक सप्ताह में जो तैयारी की है उसके दम पर मैं ये कह सकता हूं, उसको देख करके मैं ये कह सकता हूं कि ये दिल्ली नहीं पहुंच सकते। इस बार ये दिल्ली नहीं पहुंच सकते और ट्रैक्टर्स के साथ तो बिल्कुल भी नहीं पहुंच सकते। और अगर ये दिल्ली पहुंचते भी हैं ट्रेन्स के जरिए, बसों के जरिए, कार बाइक के जरिए, दूसरे रास्तों से अगर पहुंचते भी हैं, तो जहां ये इस बार फिर से मजमा लगाने की तैयारी में थे या मंसूबे के साथ आए थे, वहां पहुंचने से पहले ही इनको धर लिया जाएगा, इनको गिरफ्तार कर लिया जाएगा। और जो टेम्परेरी जेल्स बनाई गई हैं दिल्ली में और दिल्ली के बाहर, वहां इनको जो डिटेंशन सेंटर हैं वहां इनको आराम करने के लिए भेज दिया जाएगा, आत्म मंथन करने के लिए भेज दिया जाएगा। सवाल ये है, अब आते हैं मूल बिंदु पर, गेम प्लान क्या था और गेम प्लान किसका था, कौन-कौन थे इस पूरे गेम प्लान के पीछे? क्योंकि जब ये पिछली बार आए थे और 13 महीने तक इन्होंने दिल्ली की नाक में दम करके रखा हुआ था, और जो दिल्ली का मीडिया है, <clears throat> सो कॉल्ड मेन स्ट्रीम का मीडिया, उसके भी अति उत्साही रिपोर्टर से लेकर के और एडिटर तक सब इनका महिमा गान करने में लगे हुए थे।
और उस तेरह महीने के आंदोलन के पीछे भी, उस पूरे खेल के पीछे भी कौन-कौन सी ताकतें थी, इसका खुलासा समय के साथ-साथ होता चला गया था। इस बार भी इस पूरे गेम प्लान के पीछे विदेशों में बैठी हुई वो ताकतें भी हैं जो खालिस्तान का ख्वाब पता नहीं कब से देख रही हैं। देश के भीतर बैठे हुए लोग भी हैं, पॉलिटिकल पार्टियों के नेता भी हैं, जिन्होंने जो टाइमिंग चुनी है इस बार की, लोकसभा चुनाव से ठीक डेढ़ महीना पहले, एक महीना पहले, ये भी इस षड्यंत्र के पीछे, इस साजिश के पीछे, इन आंदोलन जीवियों के पीछे खड़े हुए हैं। ये निश्चित रूप से एक बहुत बड़ी साजिश थी, एक बहुत बड़ा सियासी गेम भी था कि दिल्ली को फिर से बंधक बनाइए। छह महीने का राशन पानी लेकर के ये लोग चल रहे थे। कितने महंगे महंगे ट्रैक्टर्स, लंबी लंबी ट्रॉलीज, ट्रॉलीज भी टेंट नुमा बना करके अब उनमें खाद्य रसद से लेकर के बिस्तर, टेंट और हो सकता है छुपे हुए हथियार भी हों कि जरूरत पड़े तो मैदान में कूद पड़ो और फिर जो होएगा उसके लिए मोदी सरकार को जिम्मेदार ठहराओ कि ये तो किसान विरोधी हैं, ये तो किसान का, किसानों का दमन करते हैं, और उसके बाद सियासी रोटियां सेको। और ये सारे हताश, निराश, परेशान हाल लोग हैं जो तमाम तरह की राजनीतिक और आपराधिक मुसीबतों में घिर गए हैं, बहुत बुरी तरीके से घिर गए हैं। अब येन केन प्रकारेण साम दाम दंड भेद जो भी रास्ते हो सकते हैं वो सब अपना करके उससे बाहर निकलने के लिए हाथ पैर मारने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन क्या इस तरह के जो गेम प्लान है इनके, इस तरह की जो साजिशें हैं, जो जाल बुन रहे हैं ये, ये उस जाल में, उस गेम में क्या खुद ही नहीं फंस गए हैं इस बार? याद करिए जब वो तेरह महीने का यहां दिल्ली में आंदोलन चला था और जिसमें बहुत सारी वारदातें हुई थी, और जिस तरीके से दिल्ली वालों की नाक में दम कर दिया गया था और दिल्ली के आसपास का जो पूरा इलाका है, जहां जहां इंडस्ट्रीज हैं, वहां के जो एम्प्लॉइज थे, एम्प्लॉयर थे, जो व्यापारी थे, उद्यमी थे, उनका कारोबार चौपट करके रख दिया गया था। और केवल देश के भीतर नहीं, पूरी दुनिया में एक गलत संदेश उसके जरिए भेजा गया था। याद करिए, कोई ग्रेटा थनबर्ग, कोई मिया खलीफा, कोई कनाडा का पगलेट प्रधानमंत्री किस किस तरह के बयान दे रहे थे और किस किस तरह की नसीहतें हमें दे रहे थे, भारत को दे रहे थे कि साहब आप किसानों को जो है एड्रेस नहीं कर रहे हैं, किसानों की समस्याओं का हल नहीं कर रहे हैं, आपको ज्यादा संवेदनशील होना चाहिए। पश्चिम के कई बेशर्म और पूरी तरीके से एक्सपोज हो चुके मीडिया हाउसेस, जिनमें बीबीसी लंदन से लेकर के अल जजीरा और गार्जियन से लेकर के वॉशिंगटन पोस्ट, न्यूयॉर्क टाइम्स और तमाम जितने भी ये जहां पर ये वामपंथी बैठे हुए हैं, वो प्रोपेगेंडे पर उतर आए थे भारत के खिलाफ और उन्होंने भारत की छवि को पूरी दुनिया में खराब करने की कोशिश की थी। लेकिन सवाल तो ये है ना कि अगर अपने घर के भीतर ही विभीषण बैठे हुए हों, जो बात बेबात सड़कों पर उतर जाते हों, जिनको ना लोगों की परेशानी से कोई मतलब है, ना देश की बदनामी से कोई मतलब है, ना इन चीजों से कोई मतलब है कि पिछले दस साल में इस सरकार ने किसानों की भलाई के लिए किया क्या है। इनको सिर्फ और सिर्फ जो इनके गेम हैं, जो इनके टारगेट हैं, अब देश के भीतर भी अब उनके पहरवे तैयार हो गए हैं। आप देख ही रहे हैं सोशल मीडिया पर कितनी बेशर्मी के साथ, कितने दुस्साहस के साथ अलग देश बनाने की, खालिस्तान बनाने की बात की जा रही है और खालिस्तान बनने के बाद उस उसका जो विलय है वो पाकिस्तान के साथ करने की बात की जा रही है। ऐसे लोगों को जो सबक सिखाया जाना चाहिए, जो शिक्षा दी जानी चाहिए, हम तो अपेक्षा ही करेंगे कि देर सवेर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जब वो तीसरी बार चुन लिए जाएंगे तो ऐसे लोगों का इलाज जरूर करेंगे। और उन्होंने पिछले दिनों कहा भी है पार्लियामेंट के भीतर भी कहा है, पार्लियामेंट के बाहर भी कहा है कि बहुत बड़े फैसले जो हैं तीसरे कार्यकाल में होने वाले हैं। तो मेरे जैसे जो विचारक हैं, जो विश्लेषक हैं, जो राष्ट्रवादी पत्रकार हैं, उनका तो एक निवेदन यही रहेगा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से कि जिस तरीके से आप पिछली बार तेरह महीने तक इन लोगों से हिचकते रहे, डरते रहे, पूरा किसान वर्ग नाराज ना हो जाए, ये डर और खौफ छोड़िए। ये पूरा देश ऐसे अराजक तत्वों के खिलाफ मन से आपके साथ और मजबूती से आपके साथ खड़ा हुआ है। बहुत सख्त एक्शन लेने की जरूरत है और इस बार उन्होंने ये करके दिखाया है एक्चुअल में। मैंने इसलिए इस बार ये प्रोग्राम इस विषय पर बनाने की एक चेष्टा की है कि जो मीडिया में बैठे हुए लोग, एंकर्स भी, कल के सारे फुटेज निकाल करके देख लीजिए। एक एबीपी पर एंकर बैठी हुई थी और वो कह रही थी कि बस कुछ समय की बात है, अब ये किसान जो हैं ये बैरिकेड उखाड़ फेंकेंगे और दिल्ली के लिए निकल जाएंगे। ये हरेक की जवाबदेही और जिम्मेदारी जब तक इस देश में तय नहीं होगी तब तक चीजें रास्ते पर नहीं आएंगी, तब तक देश में शांति की स्थापना नहीं होगी। तो सबसे पहली बात जो मीडिया हाउस के द्वारा पूछी जा रही है, हेडलाइन है, क्या ये दिल्ली तक पहुंच पाएंगे? तो भैया दिल्ली तक ये इस बार नहीं पहुंच पाएंगे। इस बार तो दिल्ली में भी धारा 144 लगा, लगा दी गई है। 12 मार्च तक किसी भी तरीके से लोगों के इकट्ठे होने या प्रदर्शन करने पर भी पाबंदी लगा दी गई है। दिल्ली के चारों तरफ सारे राज्यों की सीमाएं सील कर दी गई हैं। और मैं आपको डिटेल जानकारी दूं कि कहां-कहां इस बार जो है आवागमन पूरी तरीके से चौक कर दिया गया है, सील कर दिया गया है, बंद कर दिया गया है। शंभू बॉर्डर जहां आप कल सुबह से देख रहे हैं, ये लोग किस तरह से उत्पात मचा रहे थे, पथराव कर रहे थे। इन्होंने एक ट्रैक्टर ला करके बैरिकेड का पहला जो हिस्सा था वो तोड़ दिया। इसके अलावा ये जेसीबी लेकर के आए अमृतसर से कि कहीं अगर अवरोधक मिले तो जेसीबी के जरिए उसको उखाड़ करके उठा करके दूसरी तरफ फेंक दो और दिल्ली के लिए आगे बढ़ जाओ।
तो शंभू शंभू बॉर्डर पर क्या स्थितियाँ, परिस्थितियाँ हैं, ये आप समझ लीजिए। जो ड्रोन के ज़रिए आँसू गैस के गोले इनके ऊपर छोड़े जा रहे थे, अब पंजाब सरकार ने अंबाला के डीसी को ये मैसेज भेजा है, चिट्ठी भेजी है कि साहब आप हमारे क्षेत्र में ड्रोन भेज करके कार्रवाई कर रहे हैं। हरियाणा के गृह मंत्री अनिल विज ने उनको जवाब दे दिया है। पहली बात तो यह है कि पंजाब कोई पाकिस्तान नहीं है और दूसरा देश नहीं है। दूसरी बात यह है कि पंजाब सीमा में सरहद में खड़े होकर के अगर अराजक तत्व पुलिस फोर्स पर अर्धसैनिक बलों पर पथराव करेंगे तो वो तमाशा नहीं देखेंगे पुल के इस पार खड़े होकर के, वो कार्रवाई करेंगे। और अगर यही रवैया पंजाब सरकार का रहा जो वो दिखा रही है, राजपुरा से पूरे बैरिकेडिंग हटा करके पंजाब पुलिस ने इनको रास्ता दिया है कि आप लोग आगे जाइए, दिल्ली पहुंचिए। जिस तरह के बयान वहाँ के मुख्यमंत्री भगवंत मान के आ रहे हैं, जिस तरह का रवैया अरविंद केजरीवाल का है, और जिस तरीके से ये जो इनका नया पहरवा है जो इस आंदोलन को लीड कर रहा है सरवन सिंह पंधेर, उसने जिस तरीके से भारतीय जनता पार्टी नेतृत्व की भी आलोचना की है, कांग्रेस को भी लपेटा है कि साहब हम तो कांग्रेस के भी खिलाफ हैं, लेकिन अरविंद केजरीवाल के बारे में, भगवंत मान सरकार के बारे में एक शब्द नहीं बोला है। उससे यह साफ हो गया है कि इस पूरे गेम प्लान के पीछे कोई और नहीं है, अरविंद केजरीवाल और पंजाब सरकार है। और यही इनको एक सेफ वे दे रहे हैं आगे जाने के लिए और दिल्ली को फिर से जो है बंधक बना करके यहाँ आतंक फैलाने के लिए। लेकिन इस बार जिस तरीके से हरियाणा में करीब करीब 60 कंपनियाँ अर्धसैनिक बलों की भेजी गई, 40 कंपनियों से ज्यादा पुलिस फोर्स वहाँ लगाई गई है। और केवल शंभू बॉर्डर की बात नहीं है, जो ट्यूकर बॉर्डर है, जो चीका बॉर्डर है, जो दाता सिंह वाला बॉर्डर है, जो खनौरी वाला बॉर्डर है, जो डबवाली से लगा हुआ है, कालावाली से लगा हुआ है, रोड़ी से लगा हुआ है, रतिया से, जाखल से, टोहाना से, ये सारे बॉर्डर जो है पूरी तरीके से सील किए गए हैं और हर जगह जो है आवाजाही बंद की गई है। इसका मतलब ये, और जिस तरीके से इस बार, पिछली बार जो सबसे ज्यादा हंगामा किया था इन्होंने, एक सिंघू बॉर्डर पर, एक टीकरी बॉर्डर पर।
इन दोनों जगहों पर इस बार पुख्ता इंतजाम किए गए हैं। केवल कटीले तार और दूसरे इंतजाम नहीं किए गए हैं। जगह-जगह जो सर्विस रोड होती है उसको भी 10-10 फुट गहराई तक खोद दिया गया है कि कोई भी ट्रैक्टर लेकर के इस बार दिल्ली में घुस ना जाए। और ये ट्रैक्टर्स को क्यों पाबंद, प्रतिबंध किया गया है, प्रतिबंधित किया गया है? आपको याद होगा इन्होंने जो तमाशा किया था, जब रोक के बावजूद इन्होंने गणतंत्र दिवस के दिन जो हिमाकत की थी उसको दिल्ली कभी भूल नहीं सकती है और देश भी कभी भूल नहीं सकता है। इन्होंने कहा कि गणतंत्र दिवस में हम भी ट्रैक्टर्स की परेड निकालेंगे, हमें परेड निकालने की इजाजत दो। दिल्ली पुलिस ने यह सोच करके और होम मिनिस्ट्री ने भी ये सोच करके कि भाई एक वैकल्पिक रूट इनको दे दो दिल्ली से बाहर बाहर का, और ये वहां से अपना परेड निकाल लेंगे, गणतंत्र दिवस का मौका है, ऐसा क्या करेंगे ये कि जिस पर जो है हम शक करें। लेकिन क्या किया इन्होंने, मुकरबा चौक से बैरिकेड तोड़ करके इन्होंने लाल किले पर जाकर के चढ़ाई की थी और लाल किले पर एक धार्मिक झंडा फहरा करके आपत्तिजनक नारेबाजी की थी। और इतना ही नहीं, वहां पर जो पुलिसकर्मी अर्धसैनिक बल तैनात थे उनको पीट पीट करके गहरे नाले में धकेल दिया था। ये पुलिस के जवान हो, अर्धसैनिक बलों के जवान हो, हमारे मिलिट्री में काम करने वाले हमारे जवान हो, ये कौन है? ये हमारे और आपके बीच के ही हैं। लेकिन जिस तरह का आतंक इन्होंने पिछली बार मचाया और तेरह महीने तक दिल्ली को बंधक बना करके रखा, इनके इरादे इस बार भी वैसे ही थे। वरना क्या वजह है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने तीनों वो कृषि कानून तो वापस लेने का ऐलान कर दिया था, जिन पर खास तौर से इन लोगों को परेशानी थी, केवल पंजाब के इन तथाकथित किसानों को परेशानी थी, और हरियाणा के भी कुछ संगठन जो है इनके झांसे में आ गए थे। और उस समय तो ये पश्चिमी उत्तर प्रदेश वाले भी, ये भी पहुंच गए थे गाजीपुर बॉर्डर पर जाम लगाने के लिए और वहां जम करके बैठने के लिए। लेकिन इस बार ये हरियाणा वाले भी थोड़ा सोच समझ करके फैसले ले रहे हैं। हालांकि जानकारी मिली है कि वो चढ़ूनी ने जो है कोई कल मीटिंग बुलाई है कि साहब किसानों पर बड़ा अत्याचार हो रहा है, उन पर आंसू गैस के गोले छोड़े जा रहे हैं, तो हम लोग इस पर विचार करेंगे। उधर राकेश टिकैत भी सोच रहे हैं कि मैं भी थोड़ी सुर्खियां हासिल कर लूं, उनके भी बयान आए हैं किसानों से बात की जानी चाहिए। अरे किसानों से बात करने से कौन इंकार कर रहा है? आठ फरवरी को भी बात की है भारत सरकार ने, तीन मंत्री बैठे थे, अभी दो दिन पहले भी जिस दिन ये इनकी कॉल थी तेरह फरवरी की, उससे एक दिन पहले बारह फरवरी को भी चंडीगढ़ में साढ़े पांच घंटे तक मीटिंग चली है और इनको समझाया गया है कि जो मांगे आप लेकर के आए हैं ये मानी नहीं जा सकती हैं और इनमें से कुछ पर विचार किया जा सकता है, लेकिन ये सारी मांगे ऐसी हैं कि देश के सारे राज्यों से परामर्श करना पड़ेगा, इसके लिए टाइम चाहिए। ऐसे थोड़ा होता है कि आप एक बंदूक ले लें, कान पर रख दें, कनपटी पर रख दें कि साहब हमारी सारी बातें मानिए आप। इन लोगों ने तमाशा बनाया हुआ है और इसके पीछे जो लोग हैं उनके अलग-अलग कारण हैं जिनकी वजह से ये तमाशा इस बार ये करना चाहते थे और फिर से दिल्ली में इनको बैठा करके यहां पर ब्लैकमेलिंग की कोशिश करने की कोशिश कर रहे थे। और कौन नहीं जानता है, अरविंद केजरीवाल को दिल्ली की राउज एवेन्यू कोर्ट ने 16 फरवरी को तलब किया हुआ है और इनको अब एक्यूज बता दिया है। अब तक ये पूछ रहे थे ना कि ईडी जो पांच समन भेज रही है वो गैर कानूनी है जी। पहली बात तो यह है कि रोज एवेन्यू कोर्ट ने कहा कि गैर कानूनी बिल्कुल नहीं है, वो सारे के सारे समन जो हैं वो वैलिड हैं, कानून के तहत है, पूरी तरह वैध हैं और आपने इनकी अवहेलना करके कानून का उल्लंघन किया है और केवल इसी मामले में इनको एक साल की सजा हो सकती है। तो ये किसी भी तरीके से ईडी का सामना करने और पूछताछ के लिए उपलब्ध होने से बचने की कोशिश करते आ रहे हैं, क्यों? क्योंकि इनको पता है कि शराब घोटाले में इनके तीन करीबी मनीष सिसोदिया, संजय सिंह, विजय नायर वो गिरफ्तार हो चुके हैं, उनको जमानतें नहीं मिल रही हैं। ये भी गिरफ्तार होंगे, इनको भी जमानत नहीं मिलेगी। और उसके बाद इनकी पार्टी का भी क्या होगा, इनकी दिल्ली सरकार का भी क्या होगा, ये भी अच्छे तरीके से जानते हैं। और यही सब वजह है कि ये पेश नहीं हो रहे थे, लेकिन अब तो पेश होना पड़ेगा। अब तो कोर्ट ये कहेगा जब ये पेश होंगे, और अगर इस बार भी इन्होंने बहानेबाजी की, कोर्ट के सम्मन को भी चैलेंज किया इन्होंने, तो बहुत भारी पड़ेगा इन पर। लेकिन ये जो टैक्टिस अपनाई जा रही है और जिस तरह की बयानबाजी हुई है कुछ तथाकथित किसानों के द्वारा जो सोशल मीडिया पर अब तैर रही है, खालिस्तान को लेकर के, पाकिस्तान में विलय को लेकर के, और जिस तरह की जबान ये लोग अब इस्तेमाल कर रहे हैं, कौन? कांग्रेस के नेता असदुद्दीन ओवैसी, अखिलेश यादव, ये सारे लोग ये बेहद खतरनाक है। ये ऐसे तत्वों को किसान बताने की कोशिश कर रहे हैं जो छह महीने के राशन के साथ बेहद महंगी गाड़ियों में साठ साठ लाख की गाड़ियों में पंजाब से रवाना हुए थे दिल्ली चलने के लिए, और इनको ये यकीन था कि हम दिल्ली पहुंच जाएंगे, इस बार फिर हम दिल्ली की गर्दन पर घुटना टेक करके बैठ जाएंगे। लेकिन इस बार इस बार मोदी सरकार ने वो किया है जिसकी अपेक्षा देश उनके मजबूत नेतृत्व से करता है। और ये जब ये तेरह महीने के लिए बैठे थे उस समय भी लोगों ने सवाल खड़े किए थे कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को ऐसे आंदोलन जीवियों के साथ जिस तरह का सुलूक करना चाहिए वैसा सुलूक वो नहीं कर रहे हैं। सो इस बार इनको इनकी हैसियत बताई गई है, इनकी जगह दिखाई गई है। 24 घंटे से ज्यादा हो गए, 36 घंटे से ज्यादा हो गए, शंभू बॉर्डर से आगे बढ़ नहीं पाए हैं। और जितने बॉर्डर मैंने बताया अभी गिनाए हैं हरियाणा और पंजाब के लगते हुए, सबको सील कर दिया गया है, सब पर कड़े इंतजाम किए गए हैं। पुलिस को आदेश है, निर्देश है, उनको बता दिया गया है कि क्या करना है। और ये लोग अगर पैदल चल करके बसों से, ट्रेन से, दूसरे माध्यमों से, कार से दिल्ली पहुंच भी जाते हैं तो ट्रैक्टर तो बिल्कुल नहीं घुसने दिए जाएंगे। ये भी पहुंचेंगे तो गिरफ्तार होंगे इस बार, क्योंकि ये ऐसे समय इन्होंने तमाशा किया है इस बार जब लोकसभा चुनाव बिल्कुल सिर पर है, देश लोकसभा चुनाव में जाने की तैयारी कर रहा है और आप तमाशा करने की तैयारी कर रहे थे दिल्ली में। इसलिए बहुत मजबूती के साथ इस बार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की सरकार ने इनका जो गेम प्लान था उसको पूरी तरीके से विफल करने का फैसला किया है। और अब तो जो गेम प्लान पलटने की बात मैं कर रहा हूं वो ये है कि हताश, निराश, परेशान और सुपारी लेकर के दिल्ली की तरफ भागने वाले ये किसान, तथाकथित किसान नेता कह रहे हैं कि कल से हम पंजाब में ट्रेन्स रोक देंगे। यानी अब भगवंत मान सरकार जो इनको सुरक्षित रास्ता दे रही थी दिल्ली पहुंचने का, अब उसके सिर पर पड़ेगी आकर के, अगर पंजाब के ही लोगों को, यात्रियों को परेशानी होगी।
तो जवाबदेह कौन होगा? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी नहीं होंगे, या हरियाणा की सरकार नहीं होगी, या गृह मंत्री अमित शाह नहीं होंगे। जवाबदेह अब भगवंत मान सरकार होगी और अरविंद केजरीवाल होंगे। और जो खालिस्तान का राग अलापते हैं, इस तरह के मौके पर अपना एजेंडा आगे बढ़ाने की कोशिश करते हैं, उनकी जवाबदेही और ज़िम्मेदारी तय होगी। अभी के लिए इतना ही। बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपको ये चैनल और इसके कंटेंट पसंद आ रहे हैं तो लाइक करें, कमेंट करें, वीडियो को शेयर भी करें। अभी तक अगर आपने ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और साथ में लगे बेल आइकॉन को दबा दें ताकि आगे आने वाले वीडियो और उनके नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहें। बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।